यदि आप धर्ती का स्वर्ग अर्थात कश्मीर गुमने की योजना बना रहे हैं तो आप यह जरूर सोच रहे होंगे कि आप कश्मीर के श्रीनगर की डल झिल में पानी पर तेरते हुए हाउस भूर्ट में कम से कम एक राज जरूर बिताएंगे यदि आप डल जिल में स्थीध हाउस बोर्ट में रुकना चाहते हैं तो हम आपको इस वीडियो में हाउस बोर्ट से जुड़ी सारी जानकरी विस्तार से देंगे परन्तु उससे पहले जरूरी है कि आप कश्मीर यात्रा की हर छोटी से छोटी जानकरी प्राप्त कर लें जम्मू कश्मीर की गर्मियों की राजदानी श्री नगर देश का एक प्रमुक परेटेन स्थल है यदि आप धर्ती का स्वर्ग अर्थत कश्मीर घुमने की योजना बना रहे हैं तो श्री नगर के से पहुचे यह आपके सामने सबसे बड़ा सवाल होता है श्री नगर तक सीधी रेल सेवा नहीं है यहां केवल सडक और वायू मार्क के जरी ही पहुचा जा सकता है जेलम नदी के किनारे बसा श्री नगर डलजील खुपसरत गारडन और हाउसबोट के लिए प्रसिद्दे श्री नगर में स्थिर डलजील चारोवर से मुगल गारडन से गिरिये और इसमें हाउसबोट स्थिते तता शिकारे चलते हैं गोर्थलब है कि श्री नगर सडक मार के जरिये पुरे दे से जुड़ा हुआ है श्री नगर बस के जरिये आसानी से पहुचा जा सकता है श्रीनगर तक दिल्ली पंजाब हरेना आदी कई शहरों से सीधी बस सेवा है इसके लावा जम्मू शहर से भी सीधी बस सेवा श्रीनगर के लिए सड़क के रास्ते अगर आप श्रीनगर जा रहे हैं तो आपको जम्मू होकर ही जाना होगा श्रीनगर दिल्ली से लगबक 859 किलोमेटर दूरे तथा दिल्ली से श्रीनगर का बस का किराया लगबक 1250 रुपे है तथा 18-19 गंटे का समय यादरा में लगता है इसी प्रकार जम्मू से श्रीनगर 246 किलोमेटर दूरे तथा बस का किराया 230 रुपे है बस दोरा जम्मू से श्रीनगर पहुशने में लगबग 7.5-8 गंटे का समय लगता है सड़क मार्ग से श्रीनगर जाने में हाला कि समय ज़्यादा लगता है लेकिन रास्ते में मिलने वाली प्राकरतिक खुबसूरती आपकी सारी ठकान मिटा देती है एसी अद्विती प्राकरतिक खुबसूरती का लुत्फ आप हवाय यातर में नहीं उठा पाएंगे आप जम्मू तक ट्रेन से भी आ सकते हैं परन्तु जम्मू से श्रीनगर आपको बस या टेक्सी से ही जाना पड़ेगा क्योंकि श्रीनगर तक रेल सेवा नहीं है श्रीनगर बस स्टेंड पर उतरने के बाद आप आटो रिक्षा या टेक्सी से आपकी होटल या हाउस बोर्ट तक पहुंच सकते हैं आटो रिक्षा का किराया बहुत कम होता है जो की दूरी के आधार पर लिया जाता है ऐरो प्लेन से श्रीनगर पहुँचना थोड़ा सा महेंगा ज़रूर है लेकिन सबसे बेस्ट तरीका यही है श्रीनगर तक भारत के लगबग हर बड़े शहर से उड़ान सिवा उपलब दे एरोप्लेन के जरी दिल्ली से नौन स्टाफ फ्लाइट से शिनगर पहुँचने में करीब देड़ घंटा लगता है यदि आप दो से तीन महिने पहले फ्लाइट का टिकेट बुक करा लेते हैं दिल्ली से शिनगर का नौन स्टाफ फ्लाइट का किराया केवल 2500 से 3000 रुपे पड़ता है यदि आप वन या टू स्टाफ फ्लाइट चुनते हैं तो किराया और भी कम हो जाएगा एरोप्लेन से जाने में आपका भहुत सारा समय बचता है और रास्ते में कोई परिशानी भी नहीं होती यदि आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो हमारा आपको सजेशन ही कि आप फ्लाइट के द्वारा ही शिनगर जाईए एर एशिया, इंडिगो, स्पाइस जेट, गो एर, एर इंडिया आदी, एरलाइंस, दिल्ली से शिनगर के लिए प्रती दिन कई उडाने संचलेट करती है शिनगर एरपोर्ट पर उतरने के बाद आपको अपने होटल अत्वा हाउस बूर्ट तक जाने के लिए टेक्सी करनी पड़ेगी क्योंकि आटो रिक्षा तथा बस आपको एरपोर्ट पर नहीं मिलेगी श्रिनगर एरपोर्ट से श्रिनगर सिटी अत्वा डल जिल तक का टेक्सी का किराया 700 से 800 रुप है आप यहां किराया कम करने के लिए बारगें नहीं कर सकते क्योंकि यहां टेक्सी यूनियन है तता टेक्सी वालों की मोनोपोली है श्रिनगर की डल जिल के हाउसबोर्ट में कुछ समय न बिताना चाहे आप हाउसबोर्ट को एक दिन के लिए अनलाइन बुक कर सकते हैं अत्वा श्रिनगर पहुँचने के बाद आप डल जिल पर जाकर सीधे हाउसबोर्ट बुक कर सकते हैं house boat का एक दिन का किराया 700 रुपे से लेकर 2000 रुपे तक होता है कुछ luxury house boat का एक दिन का किराया 5000 रुपे तक भी होता है आप अपने बजट के अनुसार house boat चुन सकते हैं यदि आप online house boat बुक करते हैं तो आपको किराया बहुत कम पड़ेगा क्योंकि online sites बहुत भारी discount देती हैं आप श्रीनेगर में पहले दिन होटल की बज़ाए house boat ही बुक करें house boat पर आपको breakfast, lunch तता डिनर की भी सुविदा मिलेगी परन्तु आप house boat पर केवल breakfast का ही package ले क्योंकि house boat का खाना ज्यादा अच्छा तता हाईजिनिक नहीं होता है डल जिल के किनारे कई अच्छे वेज तचा नॉन वेज रेस्टोडेंट है आप house boat की बज़ाए वहाँ lunch या डिनर करें house boat पर check-in करने के बाद आप house boat पर चाय अत्वा कॉफी के साथ डल जिल को नहार सकते है तथा house boat पर घूम सकते है शाम को आप डल लेक में शिकारा राइट का आनन ले सकते है शिकारा छोटी नाव के समान होते हैं एक घंटे की शिकारा राइट की cost साड़े 500 रुपे होती है यदि आप दो घंटे शिकारे पर घूमते हैं तो cost 800 रुपे होती है यदि यदि आप चार से ज़्यादा सदस हैं तो आपको दो शिकारे के राइपर लेने होंगे शिकारा आपको house boat से pick करेंगे तथा वापस आपके house boat पर ही drop करेंगे इसमें कोई दोमत नहीं है कि शिकारा पर डल जिल की सेर आपको पूरे जीवन भर याद रहेगी आप house boat के लावा शिकारा राइड डल जिल के किनारे से भी ले सकते हैं सेकडो शिकारे टूरिस्ट के इंतजार में डल जिल के किनारे पर खड़े रहते हैं शिकारा राइड के बाद आप राधा की रसोई अत्वा विशाल वेशनो भोजनाले पर डिनर कर सकते हैं यह दोनों रिस्टोरेंट वेजिटेरियन हैं खाना बहुत स्वादिस्ट है तता रेट भी रिजनेबल हैं यह रिस्टोरेंट डल जिल में हाउस बोट की श्रंखला के पास इस्तिते रात में आप हाउस बोट से श्रिनगर की खुबसूरती नहा रहें उसके बाद आप हाउस बोट में रेस्ट करें इस प्रकार आपका खुबसूरत कश्मीर में पहला दिन समाप्त होता है दूसरे दिन आप सुभा हाउस बोट पर ब्रिक्फास्ट करें तथा अपना सामन पेक करें तथा पहलगाओं के लिए प्रस्थान करें हाउस बोट से आप नाव के द्वारग किनारे पर आये तथा किनारे पर सेकड़ो टेक्सी खड़ी रहे थी है उनमें से एक कोव पहलगाउं जाने के लिए बुक करें श्रीनगर से पहलगाउं की दूरी लगभग 152 किलोमेटर है तता टेक्सी का किराया 2500 रुपे है टेक्सी वाला आपको रास्ते में कई खुबसूरत साइट्स जैसे की अवंतिपूर रुइन्स दिखातावा ले जाएगा अवंतिपूर रुइन्स ग्यारो सो साल पुराना राजा अवंति वर्मन द्वारा निर्मित भगवान विश्नु का मंदिर है हाला कि यह मंदिर टूट फूट गया है परन्तु फिर भी देखने लायक है पहलगाओं पहुँचने में आपको पांच घंडे का समय लगेगा इसलिए आप रास्ते में किसी अच्छे धाबे पर लंच कर लें आपकी टेक्सी का ड्राइवर आपको इस मामले में गाइड कर देगा यदि आप श्रिनगर से 10 बजे सुबह पहलगाओं के लिए निकलते हैं तो आप रुकते रुकते तथा सुन्दरता का आनद लेते हुए भी जाएंगे तो भी आप 3 से 3.5 बजे तक आराम से पहलगाओं पहुच जाएंगे यदि आपने पहले से होटल बुक कर रखा है तो आप महाँ जाएं यदि आपने आनलाइन होटल बुक नहीं किया है तो टेक्सी वाले की मदद से अपने बजट के हिसाब से 800 रुपे से 2000 रुपे पर डे का होटल बुक कर सकते हैं इसके बाद आप पेमेंट देकर टेक्सी वाले को छोड़ दें तता होटल में चेकिन करें शाम की चाई या कफी आप होटल के बाहर लान में बरफिले पहाड़ों को देखते हुए पीए यदि आपका मन करें तो आप होटल से बाहर वेली में टहलाएं इसके बाद रात का खाना आप होटल में ही खाए तता रात में आराम करें इस प्रकार आपका मेजिस्टिक कश्मीर में दूसरा दिन समाप्त होता है तीसरे दिन सुबह पहल गाओं में अपने होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल से ही चंदनवारी, बेतवा वेली तथा अरुवेली गले टेक्सी बुक कर सकते हैं इन तीनो स्पोर्ट को गुमाने का टेक्सी का किराया पंदरा सो रुपे से आठा सो रुपे की बीच है, पहल गाओं से चंदनवारी केवल पंदरा किलुमेटर दूर है चंदनवारी एक बहुती खुपसरत स्पोर्ट है, जहां से उंचे पहाड, जूंते पेड़ और रंग बिरंगे फूल दिखते हैं यदि आप यहाँ अप्रिल से अक्टूबर के महिने में आते हैं, तो आपको वास्तों में लगेगा कि आप जन्नत में आ गए हैं आप यहीं इस्तित किसी ढाबे पर लंच करें इसके बाद आप बेताब वेली जाएं 1983 में एक बॉलिवूड रॉमांटिक फिल्म आई थी, जिसमें सनी देवल और अमरिता सिंग एक साथ नजराये थे उस फिल्म की शूटिंग इसी घाटी में हुई थी इस फिल्म के नाम पर ही इस घाटी का नाम बेताब वेली रखा गया है नर्म घास के मेदान और हसीन पहाड़ियों से गिरी यह घाटी पहलगाव और चंदनवाडी के भी चिस्तिते जहां से एक मार्ग अमरनात मंदिर को भी जाता है यह एक खुबसूरत और बहद आकरशक घाटी जो हरे भरे घास के मेदान और बरफिली चोटियों से घिरी हुई है चंदनवाडी से लोटते समय आप बेताब वेली में घुमें बेताब वेली के बाद आप आरू वेली जाईएगा आरू वेली एक महतपूर्ण परिटक स्थले इस वेली के बीचो बीच एक नदी है जिसके किनारे आरू गाउं बसा हुआ है यहां आप हर्स राइडिंग ट्रेकिंग आदी कर सकते हैं इस वेली में आकर आपको स्वीटजर लेंड जैसा अनुबह होगा तथा आपका मन इस वेली से वापस जाने का ही नहीं होगा आपका मन करेगा कि आप इसी गाउं में बस जाएं आरू वेली में आपको चाई नैश्टी की दुकाने भी मिल जाएंगी आरू वेली के बाद आप पहल गाउं गोमते हुए अपनी होटल में आ जाएं तथा रात का डिनर अपनी होटल में ही करें चोथे दिन आप होटल में ब्रेकफास्ट करके गुलमर्ग के लिए निकले हैं पहल गाउं से गुलमर्ग की दूरी 140 किलोमेटर है तथा पहल गाउं से गुलमर्ग पहुँचने में 4 से 4.5 घंटे का समय लगता है आपको आपकी होटल से ही गुलमर्ग के लिए टेक्सी मिल जाएगी होटल वाले ततकाल टेक्सी पुला देते हैं टेक्सी का किराया पचीस सो से तीन हजार रुपे के बीच होता है आप बारगेन करके टेक्सी का किराया कम भी करा सकते हैं यदि आप सुभह 10 बजे भी पहल गाओं से गुल्मर्ग के लिए निकलते हैं तो आप 5 बजे तक गुल्मर्ग पहुँच जाएंगे. आप चाहें तो रास्ते में Зाब्ध लंज भी कर सकते हैं या आप गुल्मर्ग के लिए आनलाइन होटल बुक की है तो वह आपको बहुत सस्ति पड़ेगी परंतु गुलमर्ग पहुँचकर यदि आप होटल सर्च करते हैं तो होटल वाले बहुत ज्यादा रेड बताएंगे जो 3000 से 4000 रुपे तक भी हो सकता है जबकि आनलाइन बुक करने पर उसी होटल में आपको 1500 रुपे में रुम मिल जाएगा पूरे कश्मीर में सबसे ज़्यादा महेंगे होटल गुलमर्ग में ही है इसलिए यहां के होटल आनलाइन ही बुक करें अनित्था यह होटल वाले आपको लूट लेंगे चोथा दिन समापत होता है अगले दिन अर्थात पांचवे दिन आप अपनी होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद केबल कार राइड के लिए जाएं जिसे कश्मीर में गंडोला राइड केते हैं आप पोनी अर्थात गोड़े पर बेटकर गंडोला राइड के टिकेट काउंटर अर्था स्टार्टिंग पाइंट तक भी जा सकते हैं आप गंडोला स्टार्टिंग पाइंट तक अपनी होटल से पेदल भी जा सकते हैं यहां केवल बीस मीनट में पेदल पहुंचा जा सकता है आप अपने बच्चों को गोड़ा पर बिठा सकते हैं यहाँ पर आपको टेक्सी करने की कता ही जरूरत नहीं है गंडोल राइट के दो फेज होते हैं पहला फेज गुलमर्ग से कुंगदूर का होता है इसका किराया 740 रुपए है सेकेंड फेज कुंगदूर से अपरवात तक का होता है इसके किराया 950 रुपए होता है यहाँ किराया आने तथा जाने दोनों और का मिलाकर होता है यहाँ कुल 100 केबल-कार है एक केबल-कार 6 लोगों को ले जाती है केबल कार पहले फेज में अर्थात कुंगदूर तक 2600 मिटर की उंचाई तक ले जाती है इसमें 9 मिनट का समय लगता है यदि आप सेकेंड फेज अर्थात अपरवाद तक जाना चाहते हैं तो केबल कार आपको 3747 मिटर तक उपर ले जाती है यहां पहुँचने में लगभग 12 मिनट लगते हैं गंडोला राइट से फेज 1 या फेज 2 पर उतर कर स्नो एक्टिविटीज को इंजॉय किया जा सकता है अब परिटो के मन में ये सवाल उठता है कि फेज 1 पर जाएं या फेज 2 पर यदि आप अपरेल मई तथा जून में गुल्मर काते हैं तो ही आपको फेज 2 तक जाना चाहिए क्योंकि इन तीन महिनों में फेज 2 पर ही बर्फ मिलती है तथा महिन पर स्नो एक्टिविटीज जिसे स्किंग, स्नो बाइकिंग आदी होती है इन तीन महिनों में phase 1 पर बर्फ नहीं मिलती है अन्य सभी महिनों मेंavaize 1 तक ही जाना चाहिए क्योंकि सारी snow activities phase 1 पर ही होती है phase 2 पर नहीं कुंगदूर अत्वा अपरवात में snow activities करने के बाद आप गंडोला से वापस गुल्मर्ग आ जाए रात का खना आप अपनी होटल में ही खाएं तथा आराम करें क्योंकि आप स्नो एक्टिविटीज के बाद बहुत ज़्यादा ठक जाएंगे एक महतमन बाद गुलमर्ग अपनी स्नो एक्टिविटीज के लिए देश बर में फेमस है यदि आप अपरेल मई तथा जून में कश्मीर घुमने का प्लान बना रहे हैं तो आपको स्नो केवल गुलमर्ग में ही मिलेगा तथा वह भी कुंगदूर अत्वा अपरवाथ में अन्य जगह पर बर्फ पहाड़ों पर रहती है जहां जाना संभव नहीं है केवल गुलमर्ग में ही आप गर्मियों में बर्फ को हाथ से चू सकते हैं चटे दिन आप गुलमर्ग से श्रीनगर के लिए प्रस्थान करें गुलमर्ग में आप होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद होटल से ही टेक्सी बुक करें गुलमर्ग से श्रीनगर की दूरी केवल 50 किलोमेटर है तता टेक्सी का किराया 1500 से 800 रुपे के बीच है तता गुलमर्ग से श्रीनगर पहुचने में 1.5 से 2 घंटे का समय लगता है श्रीनगर पहुचकर आप होटल बुक करें श्रीनगर में होटल का किराया कम होता है जो 1000 से 1500 तो आपका होटल बुकिंग का समय बचेगा शिनगर में होटल दो दिन के लिए बुक करें होटल में चेक इन करने के बाद आप टेक्सी बुक कर सकते हैं या आटो रिक्षा से शिनगर लोकल साइट सीन कर सकते हैं यदि ट्यूलिप गार्डन खुला हो तो उसे अवश्य जिलते हैं इसके बाद आप शिनगर में चश्मेशाही, निशानदबाग तता शालिमार बाग घुम सकते हैं इन तीनों बागों को ही सम्मिलित रुप से मुगल गार्डन्स कहा जाता है और ये तीनों बाग डल जिल के किनारे ही स्थित हैं इसके बाद आप शिनगर में डल लाल छोक देखें तथा यदि आप शॉपिंग करना चाहें तो लाल छोक पर आप यह कर सकते हैं, इस चोक पर कभी-कभी शुक्रवार के दिन पथरबाजी भी हो जाती है, यदि ऐसी स्तिती हो तो आप lal छोक Kollege को देखना इस्तगित भी कर सकते हैं बाकी पूरा कश्मीर परिटेकों के लिए पूरी तरह सुरक्षित है इसके बाद आप डिनर करके रात में अपने होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थाथ साथवे दिन आप जल्दी ब्रिक्टफास कर लें तता टेक्सी बुक करके सोनमर्ग के लिए निकलें सोनमर्ग श्रीनगर से 81 किलमेटर दूर है तता सोनमर्ग पहुंचने में 3 घंटे का समय लगता है सोनमर्ग जाने तता वापस आने का टेक्सी का अधिक्तम किराया 25 रुपे होता है सोनमर्ग के लिए आप सुबह 8 बजे तक निकल जाएं ताकि आप सोनमर्ग 11 बजे तक पहुँच जाएं सोनमर्ग को मिडोज ओफ गोल्ड अर्था सोने की घास वाली जगए कहते हैं सोनमर्ग में आप पोनी राइट का आनन उठाएं सोनमर्ग में ही आप लंच करें निकल जाएं ताकि आप अंधरा होने से पहले श्रीनगर वापस आ जाएं सोनमर्ग से श्रीनगर का रास्ता रात में बहुत ज़्यादा सेफ नहीं है यदि आप ज़्यादा घूमना चाहते हैं तो सुबह श्रीनगर के होटल से और जलती सोनमर्ग के लिए निकले सोनमर्ग से वापस आने के बाद रात का खाना आप श्रीनगर में अपनी होटल में खाएं अथवा आप डल लेक के किनारे इस्तित रिस्टोरेंट में भोजन करें रात में अपनी होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थात आठवे दिन सुबह का ब्रेकफास्ट करके आप होटल से चेक आउट करें तथा टेक्सी के द्वारा एरपोर्ट अथवा रिक्षा के द्वारा श्रिनगर बस स्टेंड पर आ जाएं होटल से एरपोर्ट वापस जाने का टेक्सी का किराया 700 रुपए होता है यदि आप फ्लाइट से दिल्ली या कहीं और जा रहे हैं तो एरपोर्ट पर अपने गंते विस्थान के लिए बोर्डिंग करें यदि आप बस से जा रहे हैं तो श्रिनगर से जम्मू के लिए बस का टिकेट ले ले तता वापस अपने घर की जरनी इंजॉई करें अब हम आट दिन की इस कश्मीर यात्रा के कुल खर्च पर बात करते हैं चार लोगों का दिल्ली से श्रिनगर तता रिटर्ण श्रिनगर से दिल्ली का फ्लाइट का किराया 20,000 रुपे चार लोगों का आट दिन का टेक्सी का कुल किराया 16,000 रुपे चार लोगों का आट दिन का होटल तता हाउसबोट का किराया 14,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का भोजन का खर्च 14,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का साइट सीन तथा एक्टिविटी का खर्च 10,000 रुपे चार लोगों का कश्मीर में आठ दिन का अधिक्तम कुल खर्च 12,000 रुपे इसे हम 4 से भाग देते हैं तो प्रतिविक्ति अधिक्तम कुल खर्च 18,000 रुपे आता है इस प्रकार आप केवल 18,000 रुपे में शांदार तरीके से फ्लाइट को शामिल करते हुए कश्मीर गूम सकते हैं यदि अब फ्लाइट की जगे बस से कश्मीर आते हैं तो प्रतिविक्ति खर्च घटकर केवल 15,000 रुपे ही होगा यदि आप आप आनलाइन होटल बुक कर लेते हैं तो होटल का खर्च 14,000 रुपे से घटकर केवल 9,000 रुपे ही आएगा तो अब इंसार मत कीजिए चल्दी कश्मीर गूमने का प्लान बनाईए और अधिक जानकारी के लिए हमें मेसेज करें यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उप्योगी लगी हो तो हमारे चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आये तो प्लीज हमारे चेनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तथा बेल आइकन भी दबाईएगा